अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए mutton seekh की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसके मसाले हम खुद घर में तैयार करेंगे और बहुत ही टेस्टी, मसालेदार और लजीज सीख की रेसिपी हम आपसे शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर हमने जो जो मसाले लिए हैं वो हम आपको बता दें। चार हरी इलायची, एक बड़ी इलायची और थोड़ा सा मेरे पास टुकड़ा था मैंने वो डाल दिया, एक पिपली, आठ से दस कबाब चीनी, आठ से दस लौंग, एक दालचीनी का टुकड़ा एक इंच का और एक स्टार फूल, वन टेबल स्पून मैंने ज़ीरा लिया है, दस से बारह मैंने काली मिर्च ली है और इन सबको मैं अभी ग्राइंडर में एकदम फाइन पाउडर बना लूँगी। लेकिन एक्चुअल में इसमें हमारा आ, शायद अगर आ, ना हो पाए फाइन पाउडर तो मैं आपको तरीका भी बताऊँगी किस तरीके से हम और कुछ चीज़ें डाल के इसे ग्राइंड करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो मसाला है वो बिल्कुल फाइन नहीं हुआ है, इसलिए हम अब इसमें one tablespoon red chilli powder और one tablespoon Kashmiri red chilli powder डाल देंगे, जिससे हमारा मसाले का कलर बहुत अच्छा आएगा। वन टेबल स्पून इसमें मैंने धनिया पाउडर भी डाल दिया है और फिर से हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे मसाले का कलर कितना अच्छा बनके तैयार हो गया है। अब यहाँ पर मैंने ये मटन की बोटियाँ काट ली है, इतनी बड़ी बड़ी साइज़ की, आप देख लीजिए। यहाँ पे मैंने तकरीबन एक से डेढ़ किलो मटन ले लिया है। इसे मैंने अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर कर इसके पीसेस कट कर लिए हैं। और यहाँ पे मैं तकरीबन जैसा आपको मैं बता सकती हूँ कि दो से तीन इंच का यहाँ पे मैंने पपीता लिया है और जो ये पपाया है इसको हम छोटे छोटे पीसेस करके कट करके डाल देंगे। यहाँ पे जो स्लाइस मैंने कट किया है वो एक ही पीस मैं डालूँगी, एक पीस मैं नहीं डालूँगी इसमें। और इसे डालने का रीज़न ये है कि इसका जो वाइट पानी होता है उसकी वजह से हमारी जो सीख होती है वो गोश्त जो रहता है सीख का हमारा बहुत अच्छे से गल जाता है। पपाया को ख़ास हम गोश्त को टेंडराइज़ करने के लिए डालते हैं और हमें इसे इतना मसल मसल के मिक्स करना है ताकि उसका वाइट जो पानी है वो गोश्त में अच्छी तरीके से लग जाए। यहाँ पे हमने जो मसाला तैयार किया था वो three and half tablespoon हमने इसमें ऐड कर दिया है। साथ में ही अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे।
सॉल्ट एज़ पर टेस्ट हम इसमें ऐड कर देंगे और अब हम इसमें टू टेबलस्पून पपाया का पेस्ट ऐड करेंगे, जो हमने छिलके के साथ में पीसा है। हमने छिलके को रिमूव नहीं किया था तो छिलके के साथ पीसकर हम इसमें टू टेबलस्पून पपाया का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब साथ में ही इसमें two tablespoon ginger garlic paste add कर देंगे। और अगर आप चाहें तो इसमें रेड फ़ूड कलर ऐड कीजिए, ये ऑप्शनल है। और अगर आप नहीं चाहते तो इसे स्किप कर दीजिए और इसे खूब अच्छी तरीके से मिक्सअप करेंगे। और यहाँ पे मैंने फ्रोज़न हरी मिर्च के क्यूब्स करके रखे थे, उसे डाल दिया है। और टू टेबलस्पून ऑयल डालकर इसे मिक्सअप करके दो घंटे के लिए मैरिनेट करने रख देंगे। और दो घंटे बाद हम हमारे जो मटन की बोटियाँ हैं उसे सीख में पुरो लेंगे। और यहाँ आपको मैं बता रही हूँ कि सेगड़ी की आँच आपको किस तरीके से रखनी है। ये फॉल्स तरीका है और इस, ये इस तरीके से आपको सेगड़ी की आँच नहीं रखनी है। सिर्फ आपको समझाने के लिए मैंने वीडियो शूट किया है कि देखिए किस तरीके से हमारी बोटियाँ जल जा रही है। और आप देख सकते हैं हमारी सीख एकदम ड्राई बनी है, इस पर कोई मसाला नहीं है और देख लीजिए और ये टूट भी नहीं रही है। ये जल्दी जल्दी पक तो गई है, लेकिन ये अंदर तक गल नहीं पाई। इसलिए आपको एकदम स्लो आंच पर अपनी जो सीख है उसे तैयार करना है। मैं आपको दूसरा दूसरा मेथड भी बता रही हूँ कि आपको किस तरीके से सिक को तैयार करना है। ये दूसरा मेथड है, आपको बिल्कुल इतनी हल्की आंच पर ही कोयलों को जलाए हुए रखना है और अगर आपके कोयले ज़्यादा दहक जाए तो उस पर हल्का सा आप पानी छिड़क कर उसे हल्की उसकी आंच कर सकते हैं और बिल्कुल स्लोली आपको इसे रोस्ट करना है। आप देख सकते हैं कितनी कम फ्लेम में ये कितने अच्छे पक रहे हैं और बिल्कुल भी इसके ऊपर जलने का निशान भी नहीं है और ये बहुत अच्छी तरीके से पूरा मसालेदार और जूसी जैसे सिक हम स्ट्रीट फ़ूड, स्ट्रीट साइड में खाते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से तैयार हो रही है। तो आप बिल्कुल इसी तरीके से तैयार कीजिए। देख लीजिए पूरा मसाला जैसे कि वैसे ही है इस पर, बहुत अच्छी तरीके से पक चुका है। तो प्लीज़ आप जो सेकंड मेथड है उसकी तरीके से ट्राई कीजिए और पहले मेथड वाली गलती बिल्कुल ना कीजिएगा। ये ख़ास आपके बताने के लिए हमने ट्राई किया था। देख लीजिए बोटियाँ एकदम बिल्कुल हमारे हाथों से ही टूट जा रही है।
और अब हम इसे किस तरीके से खा सकते हैं आपको ये बता रहे हैं। ये एक्चुअल हमने बच्चों के लिए ट्राई किया था, तो इसमें मैंने इमली की चटनी लगा ली है, साथ में ही प्याज के कुछ लच्छे डाल दिए हैं। तो जब आप खा रहे हो तो इसमें पुदीने की हरी चटनी लगा के और साथ में ही सिक्की बोटियाँ डाल लीजिए, प्याज डाल दीजिए और ऊपर से उसमें मीठी चटनी इमली की डाल दीजिए। बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस डिश है ये, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, तो आप मार्केट से सीख लाकर खाना भूल जाएंगे।